नमस्कार, स्वागत है आपका प्रतियोगिता दर्पण के यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं आपके साथ सृष्टि और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देश दुनिया में घटित होने वाली मुख्य समाचारों की, जो आपके EXAM की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि EXAM की दृष्टि से प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन कितनी महत्वपूर्ण है और एक ही मासिक पत्रिका में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है। प्रतियोगिता दर्पण की मैगजीन में आपको राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, आर्थिक एवं वाणिज्यिक परिदृश्य के साथ साथ करंट अफेयर्स की सारी चीज़ें, इसके अलावा स्पोर्ट्स और तमाम वो खबरें मिलती हैं जो आपके EXAM की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। चाहे कोई भी EXAM हो, खासतौर पर यूपीएससी या स्टेट पीसीएस को ले लीजिए, तो प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन आपके बहुत ही ज़्यादा काम आ सकती है। प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन आपको आसानी से मिल जाएगी, आप अपने नज़दीकी बुक स्टोर पर जा सकते हैं, इस मैगजीन को पा सकते हैं। इसके अलावा आप गांव के दूर दराज क्षेत्रों में रहते हैं तो आप ऑनलाइन भी प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन को अपने घर पर मंगा सकते हैं। अब चलते हैं अपने पहले खबर की तरफ। पहली खबर है हमारी कि 26 फरवरी 2023 को मनीष सिसोदिया को आबकारी नीति घोटाले में गिरफ्तार कर लिया गया था। उन पर कथित भ्रष्टाचार को लेकर ये कार्रवाई की गई थी। अब बता दें कि मनीष सिसोदिया को किन किन धाराओं में गिरफ्तार किया गया है, तो सिसोदिया के खिलाफ सबूतों के मिटाने के अलावा आईपीसी की धारा 120 बी, आपराधिक साजिश की सजा और 477 ए खातों में हेरफेर, भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की धारा सात सहित भ्रष्ट या अवैध तरीकों से या किसी लोक सेवक को प्रभावित करने के लिए अनुचित लाभ उठाने के प्रावधानों के तहत यह मामला दर्ज किया गया। अब हमारी दूसरी खबर यह है जो कि बहुत ही ज़रूरी है EXAM की दृष्टि से कि कूनो national park में 12 चीतों को लाया गया। मध्य प्रदेश के श्योपुर में कूनो national park है, यहाँ पर 12 चीतों को दक्षिण अफ्रीका से लाया गया, जिसके बाद से यहाँ पर चीतों की संख्या 20 हो गई। इससे पहले नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को पिछले साल 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने जन्मदिन के मौके पर उनको कूनो national park में छोड़ा था। बता दें कि देश में आखिरी चीता वर्तमान छत्तीसगढ़ में राजाओं के शौक के कारण मारा गया। दरअसल बात यह है कि हमारे देश में चीतों की संख्या बहुत ही ज्यादा थी, राजघरानों का शौक बन गया था चीतों को मारने का, तो इसीलिए जो आखिरी चीता था वो वर्तमान जो छत्तीसगढ़ में राजा थे उन्होंने उसको मार दिया था। इसके बाद से उन्नीस सौ बावन में चीतों को विलुप्त घोषित कर दिया गया था। चीता प्रोजेक्ट के तहत अगले पांच साल में चीतों की संख्या को 50 करने का लक्ष्य रखा गया है। अब तीसरी खबर यह है कि बाईसवें विधि आयोग का कार्यकाल डेढ़ साल तक के लिए बढ़ा दिया गया है। केंद्र सरकार की तरफ से इसको मंजूरी दी गई है। दरअसल भारत की स्वतंत्रता के बाद अब तक 22 विधि आयोग गठित हो चुके हैं और बाईसवें विधि आयोग का गठन 21 फरवरी 2022 को तीन साल की अवधि के लिए किया गया और इसके अध्यक्ष रिटायर्ड न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी ने 9 नवंबर 2022 को अपना पदभार ग्रहण किया। बाईसवें विधि आयोग का कार्यकाल 20 फरवरी 2023 को समाप्त होना था, लेकिन अब इसको बढ़ा दिया गया है डेढ़ साल के लिए। तो अब उनका जो कार्यकाल है वो 31 अगस्त 2024 को समाप्त होगा। अगली खबर की तरफ हम बढ़ते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है प्रतियोगिता दर्पण की मैगजीन, जिसमें आपको एक ही जगह पर ढेर सारी खबरें देखने को मिल जाती हैं, जिससे आप एग्जाम क्रैक करने में बड़ी ही आसानी होगी। आपका करंट अफेयर बड़े ही आसान तरीके से आप तैयार कर सकते हैं, क्योंकि आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक ही मैगजीन में आपको पूरे महीने का हर फील्ड से, हर कैटेगरी से आपको करंट अफेयर से लेके तमाम वो खबरें मिलती हैं जो आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। तो प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन को आप ज़रूर पढ़िए। इसको लेना भी बहुत आसान है, किसी भी नज़दीकी बुक स्टोर से आप ले सकते हैं। इसके अलावा आप ऑनलाइन भी इसको मंगा सकते हैं और घर बैठे प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन पा सकते हैं। अब आप अगली खबर हमारी ये है कि बी वाई पाँच सौ चौबीस मालवान, बी वाई पाँच सौ पच्चीस मंगरोल के निर्माण कार्य की शुरुआत हो गई है। दरअसल भारतीय नौसेना के लिए दो anti submarine warfare shallow water craft परियोजना के दूसरे जहाज बी वाई पाँच सौ चौबीस मालवान और तीसरे जहाज बी वाई पाँच सौ पच्चीस मांगरोल के निर्माण कार्य की शुरुआत 21 फरवरी 2023 को मैसर्स सी एस एल स्थित कोच्चि में की गई। ये जहाज स्वदेशी निर्माताओं से प्राप्त सभी प्रमुख और सहायक उपकरणों प्रणालियों के साथ रक्षा मंत्रालय की मेक इन इंडिया पहल के गौरवशाली ध्वजवाहक हैं। इन जहाजों को 25 साल के सेवा जीवन के साथ निर्मित किया जा रहा है। इन जहाजों की उपलब्धता पानी के नीचे के खतरों का पता लगाने और उन्हें बेअसर करने के उद्देश्य से तटीय क्षेत्रों में उपसतह निगरानी की सुविधा प्रदान करेगी। अब अगली खबर की तरफ चलते हैं, एग्जाम की दृष्टि से जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। हमारी अगली खबर यह है कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर का परीक्षण किया गया 27 जनवरी 2023 को ओडिशा के तट के पास। हाइपरसोनिक हथियार को ध्वनि की गति से पांच गुना ज्यादा स्पीड में चलने वाला हथियार कहा जाता है। इन हथियारों की हवा में रफ्तार 6126 से 12252 किलोमीटर प्रति घंटा के बीच होती है। समझ सकते हैं आप कि अगर ध्वनि से तेज किसी की रफ्तार है तो वो कितनी तेज होगी। अब हमारी अगली खबर है कि 2021 में एक दशमलव छह तीन लाख, 2022 में दो दशमलव दो पाँच लाख लोगों ने भारतीय नागरिकता को छोड़ दिया है। ये डाटा आया है, मंत्रालय ने, विदेश मंत्रालय ने ये डाटा उपलब्ध कराया है।
उसके अकॉर्डिंग अपनी भारतीय नागरिकता त्यागने वाले भारतीयों की संख्या 2015 में एक लाख इकतीस हजार अड़तालीस है, 2016 में एक लाख इकतालीस हजार छह सौ तीन है, 2017 में एक लाख तैंतीस हजार उनचास है, 2018 में एक लाख चौंतीस हजार पाँच सौ इकसठ, 2019 में एक लाख चौवालीस हजार सत्रह है, 2020 में पचासी हजार दो सौ छप्पन, इक्कीस में एक लाख तिरसठ हजार तीन सौ सत्तर और 2022 में दो लाख पच्चीस हजार छह सौ बीस है। इतने लोग अपनी नागरिकता, भारतीय नागरिकता छोड़ रहे हैं और बाहर विदेशों की नागरिकता ले रहे हैं। हालांकि डेटा कुछ कोविड के बाद से कम देखने को मिला है, क्योंकि कोविड में बहुत सारे लोगों ने भारतीय नागरिकता नहीं छोड़ी थी, क्योंकि शायद भारत में जो सुविधा मुहैया हो रही थी वो अन्य देशों में नहीं थी। यही वजह रहा होगा कि लोग भारतीय नागरिकता उस टाइम पे कम छोड़ रहे थे। पिछले साल एक रिपोर्ट के मुताबिक ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जो भारत के धनी लोग हैं वो भारतीय नागरिकता को छोड़ने के इच्छुक हैं। अब चलते हैं हम अपनी अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारी अगली खबर ये है कि महिला प्रीमियम लीग यानी कि डब्ल्यू पी एल का आयोजन किया गया है। आईपीएल के बाद बहुत ही ज़्यादा सफलता मिलने के बाद ये तय किया गया कि अब डब्ल्यू पी एल स्टार्ट किया जाएगा और उसका भी आयोजन बीसीसीआई यानी कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने शुरू किया। महिला प्रीमियर लीग की जो शुरुआत है वो पांच टीमों के साथ हुई। महिला प्रीमियम लीग के पहले संस्करण का शुभारंभ 4 मार्च 2022 से हुआ। इस संस्करण में कुल 22 मैच खेले जाएंगे। अब हमारी अगली खबर जो है उस पर चलते हैं हम और बात करते हैं कि भारत की अदालतों में जो लंबित है मामले वो 4 करोड़ 70 लाख के करीब है। कहाँ से मिलेगा न्याय? अगर इतने मामले लंबित हैं तो न्याय की उम्मीद आप कैसे कर सकते हैं? खैर, 22 जुलाई 2022 तक के आंकड़ों के मुताबिक भारत के 25 उच्च न्यायालयों में 55 लाख से भी ज्यादा केस पेंडिंग है। ये हम नहीं कह रहे हैं, केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने लोकसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए कहा था कि देश के 25 उच्च न्यायालयों में उनसठ लाख पचपन हजार आठ सौ तिहत्तर मामले लंबित हैं। जिला और अधीनस्थ अदालतों में लंबित मामलों की संख्या भी बताई जो कि 4 करोड़ से ज्यादा है और बहुत ही ज्यादा हैरान करने वाली है कि अगर इतने मामले लंबित हैं तो जाहिर सी बात है कि देश के न्याय व्यवस्था पे सवाल उठना लाजमी है। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही है वीडियो में, राष्ट्रीय समाचार सिर्फ इतना ही है। लेकिन अगर आपको और भी इससे ज़्यादा खबरें पूरी डिटेल में पढ़नी है तो प्रतियोगिता दर्पण की मैगजीन को ज़रूर पढ़िए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक ही मासिक मैगजीन जो इसका है, मंथली मैगजीन, उसमें आपको पूरी जानकारी मिलेगी। आपको एक ही जगह सब कुछ डिटेल में मिलेगा, नेशनल हो, इंटरनेशनल हो, इकोनॉमिक्स हो या फिर करंट अफेयर्स हो या फिर स्पोर्ट्स हो, आपको हर जानकारी डिटेल के साथ आपको इस मैगजीन में मिल जाएगी और आपको इसके लिए कहीं ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत भी नहीं है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। बाकी और एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण खबरों को देखने के लिए प्रतियोगिता दर्पण के यूट्यूब चैनल से ज़रूर जुड़े रहें और साथ ही मैगजीन को पढ़ना ना भूलें।